हलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग मैं हूँ आपका दोस्त आपका मेंटॉर आपका फ्रेंड सीए डॉक्टर अमित खांडल दोस्तों लो जी आगया ऑप्षन इंस्टिट्यूट का इंस्टिट्यूट ने कह दिया भई जो करना है करो देखो जो काऊंगा ने इस वीडियो में बिल्कुल क्लियर बोलूँ आपको गुमाऊंगा नहीं देख लिए मैंने बहुत सरे वीडियो भई गुमा गुमा के बाते नहीं करेंगे अपन जो भी बोलूँँगा क्लियर कट सीधी बात नो बकवास अब सुन लीजिए दोस्तों बात क्या है कल आ गया ऑप्षन अनॉंसमेंट आ गया सबने वीडियो बना दिये मेरे भाई लेकिन सुनो अनॉंसमेंट तो आपने अच्छे से पढ़ लिया होगा और आपने यूटूब पर बहुत सारे वीडियो देख अब दिमाग में टेंशन ये है भाई कल से 17 कारिक शुरू हो रही है ऑप्षन विंडो खुलेगी ऑप्षन विंडो में आप चाहो तो आप्ट आउट कर दो और चले जाओ भाईया नवेंबर में लेकिन सबसे बड़ा सवाल जो बच्चों के दिमाग में अभी भी बना हु एक्जाम नवंबर में होगा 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 दोस्तों इंस्टिट्यूट ने अथॉरिटीज ने ऑप्षन दिया है बहुत सारे बच्चे हैं भाई खत्रों के खिरण यह वो वो एक्जाम देना चाहते हैं जुलाई में ठीक हैं देदो भाई देदो आप देदो जुलाई में लेकिन वो तो होगा जब देना क्योंकि अभी तो फस्ट वीक में पता चलेगा जुलाई की अभी क्लियर नहीं है मेरे भाई यह एक मैं आपको क्या बताऊं आपको इंस्टिट्यूट ने बोला है जुलाई में हम पता करेंगे भाई अब कैंसीलेशन है यह यह स्टेट बिलेंगे आपको बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं सर मेरे पापा मम्मी कह रहे हैं पेरेंट्स कह रहे हैं कि नहीं तु एक्जाम दे तु नाटक कर रहा है तुरे पढ़ाई नहीं करी अरे दोस्तों आपके पेरेंट्स को क्या चिंता नहीं होगी उनको चिंता है मेरे पता है किसी को मज़े नहीं आ रहे भाई कि जुलाई से नवंबर चला जाए एक बात बताऊं डियार इंस्टिट्यूट ने टाइम बहुत कम दिया यार दो दिन तीन दिर में बच्चा डिसिजन ले ले यार कोरोनों का किसी को नहीं पता बच्चे मेर से फोन करके कह रहे हैं सर बताओ आपको क्या लगता है जुलाई के अंदर एक्जाम हो पाएगा अरे दोस्तों मुझे क्या किसी को नहीं पता कैसे होगा जुलाई में आप कुछ सोचिए कल की बात हे डियार 12,000 केसे कोरोना पॉजर्टिव अरे कहां से होगा एक्जाम भाई कहां से होगा समझो त तो मेरी बात को ध्यान से सुन लीजिए दोस्तों अगर आपने इस स्कीम को आप्ट आउट नहीं किया तो इंसिट्यूट ये मान लेगा डियर कि आप जुलाई में एक्जाम देने के लिए रेडी हो और वो कहने हैं हम जुलाई के फर्स वीक में अससमेंट करेंगे दुब करेगा और अगर सपोज करो एक परसेंट चांज है कि उन्हों करा भी दिया सपोज करो एक्जाम एमपी बोर्ड में हो रहा है मास्क लगा कर तीन तीन चार चार गंटे पांच वांच गंटे वाई ट्रेवलिंग टाइम भी लगेगा तीन घंटे मास्क लगा कर हम कैसे अगे पांट आउट कर लिया यह मेरी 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 ओपीनियन है दोस्तों यह मेरी ओपीनियन अगर मुझे अपना बड़ाबाई सब्स्राइब सबकुछ मिलेंगे old scheme का benefit भी दे दिया भाई inter वालों को final वालों को भी देखना एक attempt और मिल सकता है आगे दूसरा point आपके दिमाग में confusion खतम हो जाएगा कि यार मुझे जुलाई में exam देना है नहीं देना है देना है नहीं देना है अगर scheme से opt out नहीं करोगे तो यह confusion बना रहेगा आप studies पर concentrate नहीं कर पाओगे दोस्तों तो आपको November के लिए जाना है डियर तीसरा point जो मेरी opinion में सबसे strong है दोस्तों क्या health से बड़ी चीज हो गई क्या यह exam अरे दो महीने में हम कौन से जंडे उपाड़ा लेंगे यार दो महीने बाद फिर November में exam है health और safety बड़ी चीज है और मुझे तो यह बताओ एक बच्चे ने question पूछा सर मैंने मालो दो paper दे दिये जुलाई में exam हो गया मैंने तीन paper दे दिये और फिर वहाँ corona positive case निकल गया containment जोन गोशित हो गया तो क्या मेरे बच्चे वे papers का क्या होगा भई ऐसा आपको लगता है कि institute आपको कहेगा बेटा दो paper मत दे तू और हो सकता है वो दो paper आपके बहुत अच्छे होए हो आपकी मेहनत खराब हो सकती ये डिया अगर दो paper में 60 plus marks थे और आप नहीं दे पाए किसी भी रिजन से भगवान ना करे लेकिन अगर कुछ हो गया तो मुझे बताओ डियर नवंबर में फिर सारे ही paper देना है मेरे भाई ये कोई वो exam नहीं मोड का कि दो पहले दे दिये ले बेटा अब ये paper अभी और दे दे और आप लोगों के दिमाद में पता है सबसे बड़ा confusion क्या है यार मेरा दोस्त तो दे रहा है मैं नहीं दूँगा तो यार मैं तो फिर नवंबर में दूँगा मैं दो महीने बाग सीए बनूँगा अरे कितना भी दे लो भाई सीए एक्जाम में कोई नहीं पता कौन किसका senior कब बन जाता है और सबकी अलगलग situations है मेरे भाई सबकी अलगलग situations है तो एक दूसरे को देखकर rat race मत करो और नवंबर के लिए opt out कर लो समझिये मेरी बात को ये cancellation ही है मेरे भाई आपको cancellation ही दिखा रही है कि जुलाई में एक्जाम कराना बहुत मुश्किल है बहुत मुश्किल समझिये मेरी बात को इंटिट्यूट भी इस बात को समझता है जब ही उन्होंने बोला हम जुलाई में assessment करेंगे तो assessment करने का मतलब है भहिया कोई शौर नहीं है भी situations out of control है और government guidelines के बिना exam नहीं हो सकता आप मानिये मेरी बात को तो दोस्तों आपको यही कहना चाहूँगा safe रहिए जीवन life आपके parents से बड़ा ये exam नहीं है नहीं है मेरे भाई और अगर concentration से पढ़ना चाते हो एक गुरुप वाले थे दोनों गुरुप देने थे भहिया concentrate करने का समय आ गया सीधा नवंबर attempt के लिए जाओ और बोध गुरुक की पढ़ाई शुरू कर दो tuition नहीं है tuition ले लो online course मिल रहे हैं बहुत कम price पर और दोस्तों old scheme वालों के लिए मैं एक gift भी announce करने वाला हूँ मेरे coming वीडियो में या तो वो आज रात तक आ जाएगा या कल सुबह मिलेगा आपको old scheme इंटर और final के लिए मेरी थरफ से एक बहुत बड़ा gift आप लोगों के लिए वो भी मैं announce करने वाला हूँ तो दोस्तों फिर एक ही बात कहूंगा समस्दारी रखिए समस्दारी बार बार confused होने की जरुत नहीं है एक बार में जाओ क्लिक करो और opt-out कर दो scheme को जो खतरों के खिलाडी है जिनको exam देना है वो दे वो opt-out ना करें वो इस वीडियो को ना देखें और सीधा exam के लिए तैयारी करें और देखते रहें कि जुलाई में exam होगा नहीं होगा होगा नहीं होगा अगर clear cut चाते हो dear तो November के लिए चले जा साम को लेकर क्या करना है कल से window open हो रही है मैं institute को request करूंगा मैं बोलूंगा institute को इस वीडियो की तुरू बोलूंगा institute प्लीज इस time को दो चार-पांस दिन और बढ़ा दो वाई दो दिन में इतना बड़ा decision बच्चे नहीं ले सकते लेकिन मेरा यह कहना idea कि आपको November के लिए जाए ठीक है जी लांस में जाते जाते यह की बात कहूंगा जोश दिल में जगाते चलो अरे जोश दिल में जगाते चलो जीत के गीत गाते चलो थेंक्यू सो मच फॉर वाचिंग दिस वीडियो